Sripada Srivallabha Charitamrita अध्याय बीस। नाना, आजकल तुम हमेशा मेरे ध्यान में ही रहते हो। तुम धन्य हो। मैं अपना Narasimha Saraswati अवतार में बिल्कुल आपके ही रूप धारण करूंगा, यह सच है। फिर हाथ में हाथ डालकर वादा किया था। बापनारी ने पूछा, Sripada, कई दिनों से मेरे मन में एक संदेह खाया जा रहा है, मैं पूछूं? तुरंत श्रीपाद हंसने हुए बोले, नाना, आप और संदेह? दस साल का बच्चा मैं उस संदेह दूर करूं? फिर भी चलो, कोशिश करने में क्या हर्ज है। अपना संदेह प्रकट करते हुए बापनार्य ने सवालों की बारिश बरसाए। ब्रह्मा, विष्णु और महेश्वर ही सृष्टि स्थिति लय करते हैं ना? हाँ। सरस्वती, लक्ष्मी और पार्वती उनके शक्ति स्वरूप ही है ना? हाँ। आदिपराशक्ति ने ही इन त्रिमूर्तियों व त्रिशक्तियों की सृष्टि की है ना? हाँ। ऐसी स्थिति में तुम कौन हो? बार बार तुम जो बहन के बारे में बोलते हो वह वास्तविक कौन है? आप दोनों भाई बहन हो, इसका प्रमाण कुछ है क्या? कोई शास्त्र या पुराण में इसका जिक्र है क्या? नाना के मुंह से प्रश्नों की बौछार खत्म होते की श्रीपाद ने मुग्ध मनोहर मुस्कुराहट के साथ उत्तर दिया, नाना, अभी अभी आपकी आंखों के सामने ही मैंने इस कांटेदार झाड़ी को सद्गति दिलवाई। यह विचिकित्सा में मत पड़ो कि मैं जो भी कार्य करता हूँ उसके लिए शास्त्र प्रमाण है या नहीं। मैं सभी योग भूमिकाओं में उपस्थित हूँ। जो योगी जिस भूमिका में विद्यमान है वह मुझे उस भूमिका में अवश्य मिल सकता हूँ। सृष्टि माया नहीं, इसे सृष्टि मानना माया है। पूरी सृष्टि में भगवत चैतन्य विद्यमान है। सूर्य चंद्र आदि खगोलों की वजह से हमें काल का अनुभव होता है। अत्रि महर्षि एक ही समय में त्रिकाल ज्ञान व अवस्थात्रय ज्ञान दोनों का अनुभव कर सकते थे। अनसूया माँ सृष्टि के अनसूया तत्व का अनुभव करती थी, जबकि मैं एक ही समय में सृष्टि, स्थिति, लय, स्थूल, सूक्ष्म, कारण शरीर, भूत, भविष्यत, वर्तमान आदि का अनुभव कर सकता हूँ। इसलिए मेरा काल नित्य वर्तमान है।
जो हुआ, जो हो रहा है, जो होगा आदि सभी एक ही समय में मेरे अनुभव में आते हैं। ऐसी स्थिति में त्रिमूर्तियां एवं त्रिशक्तियां मेरे अंदर ही समा हो तो आश्चर्य की क्या बात है। हाँ, यह तथ्य है कि सृष्टि से पहले आदिपराशक्ति में त्रिमूर्तियां व त्रिशक्तियां आदि उपस्थित हैं। मैं और आदिपराशक्ति अभिन्न है। यहाँ सूक्ष्मांश यह है कि सारी सृष्टि मातृगर्भ से ही होना है। ऐसे महासंकल्प की वजह से आदिपराशक्ति का प्रादुर्भाव हुआ। वह ब्रह्मयोनि का स्वरूप है। उसी से त्रिमूर्तियां व त्रिशक्तियां उद्भव हुई। आदिपराशक्ति की सृष्टि करनी है या सृष्टि की रचना इस प्रकार होना है, यह संकल्प क्यों हुआ? इन संकल्पों के पीछे की प्रबोधन शक्ति मैं ही हूँ, अर्थात महासंकल्प स्वरूप। उस महासंकल्प के अनुसार ही आदिपराशक्ति त्रिमूर्तियों व त्रिशक्तियों का प्रादुर्भाव हुआ। उस महासंकल्प स्वरूप ही परम गुरु स्वरूप। यह अत्यंत रहस्य की बात है। उस महासंकल्प स्वरूप को ज्यों ही संकल्प होता है त्यों ही उसकी सिद्ध हो जाती है, अर्थात संकल्प और सिद्ध एक ही समय में ही हो जाते हैं। मैं वह मूल शक्ति हूँ जो सभी शक्तियों पर नियंत्रण करती है। सृष्टि में माता शिशु, पिता पुत्र, पति पत्नी और भाई बहन के संबंध अनिवार्य है। इन पवित्र संबंधों को आदर्श साबित करने के लिए देवी देवता स्वरूप उद्भव हुए। जीवी माया में रहने वाली शक्ति है, जबकि मैं माया के परे की महाशक्ति हूँ। जो महाशक्ति स्त्री स्वरूप में वासवी कन्यका कहलाई जाती है, वही पुरुष स्वरूप में Sripada Srivallabha है। इन दोनों स्वरूपों के आविर्भाव भी महासंकल्प के अनुसार हुआ। जब साधक आदिपराशक्ति या मूल दत्त की आराधना करते हैं तो त्रिमूर्ति और त्रिशक्ति अंतर्लीन स्थिति में रहते हैं। ये दैविक संबंध, उनके तत्व, उन स्थितियों के अनुभव सिर्फ वे ही लोग जान सकते हैं जिनके पास साधना संपत्ति का भंडार है।
Digambara Digambara Shripad Vallabh Digambara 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 Shripad Vallabh Digambara.